Good evening students, जैसे हम लोग ने भी discussion किया था कुस time पहले, class 12 के syllabus में changes आए हैं, similar हमारे पर class 11 के syllabus में भी changes आए हैं, तो वो हम लोग थोड़ा discussion करेंगे बेटा हम लोग, सबसे पहले हम accountancy के लिए syllabus का discussion करेंगे, तो मैं अब थोड़ी से एक आप से बात कहूँगा बेटा, Class 11 की Accountancy में समझ लीजे जैसे आटे में नमक वाली बात कही गई है इसका अगर जैसे आटे में नमक डालते हैं ऐसी कि अगर उस आटे से वह उस नमक को निकाल लिया गया है इसका मतलब Slavus के अंदर में Deletion ना के बराबर किया गया है लेकिन हमस्चीच के लिए तैयार है इसका reason क्या है पिटा क्योंकि Class 11 में Accountancy आप पहली बार पढ़ेंगे पहली बार Accountancy पढ़ेंगे और आपके लिए क्या है पिटा वो Base Accountancy और आपको वो आना चाहिए पिटा क्यों Accounts के अंदर में आपके Basics को हम लोग नहीं छेट सकते हैं इसलिए बहुत-बहुत कम Deletion किया गया है तो बहुत डिटेल में हम लोग नहीं करेंगा Accountancy के लिए और इसी वीडियो में आपको मैं Mathematics के लिए बताऊंगा Mathematics को शहाइद CBSE बहुत ज़्यादा सीरियसली ले रहे हैं तो वहाँ पर काफी चेंजेद हैं जहाँ आपको बहुत अच्छा लगेगा कि हर एक चप्टर में ज़े काफी कुछ करा गया है और दो चप्टर तो पूरे-पूरे डिलीट भी किये गये हैं बिल्कुल हम चर्चा करेंगे उसके वापर हम लोग लेकिंपहले हम आपकाउंटेंटी का सिलेबस निसकेशन कर रहा है जैनने कि मैं सबसे पहले बात करेंगा चलास चलास 11 का सिलेबस क्लस मैं चाप्टेंक्र में यह क्रणा करेंगे ट्टेंटथिक्शण टो आएगा basic accounting time आएगा जैसे अभी तक हर इसको ने 5 चप्टर हो चुके हैं number 3 आएगा हमारे पास yes basic accounting concepts आएगे chapter 4 आएगा आपका yes two basis of accounting accounting equation का chapter है chapter 8 general ledger का आता है इसके लावा chapter और भी बहुत सारे हैं हमारे पास वहाँ कोई changes नहीं है बटा कोई चेंज नहीं है कोई भी नहीं चाहता कि आपके base के साथ कुछ गड़बट की जाए yeah cbsc ने बहुत अच्छा किया है slave us बहुत कम delete किया है हम तो यहीं कहेंगे क्योंकि base अमारा बन जाए क्योंकि पहले भी class 11th accountancy का slave us कुछ ज़्यादा नहीं है तो आप उसको अच्छे नहीं से त्यारे करेंगे जहां जाच चेंज नहीं पहता रहा हूं बेटा यह आप बाद में करेंगे तो एक chapter आएगा bank reconciliation statement एक chapter आएगा bank reconciliation statement जादे तर जो schools होते हैं उनका यह half year ली का last chapter होता है bank reconciliation statement है आप अलग-अलग book follow करते हैं उसके अंदर चेप्टर का order अलग-अलग हो सकता है हम लोग मान लेते हैं chapter number 12 या 13 chapter होता है अगर हम बात करें बार वार तेरवा चेप्टर होता है इसके अंदर एक topic होता है adjusted cash book इसके अंदर एक topic होता है उसके अंदर मेरे नीचे लेवल के साथ में क्या क्या चेंज़ दाए है जिसके अंदर हम चैक शुट बट नौट या पर्जेंट फॉपयमेंट और चैक डिपॉजिट बट नौट क्लियर की हम एड़्जस्मेंट करते हैं वह वाला टॉपिक भी यह कर दे गया गया यह डिली पड़ी रहात नहीं मिलेगी मैं तो यह कहूंगा लेकिन ठीक है जो उसी बेश्यका डिसेन हैं उन्होंने काफी सोच समझ के लिए होगा यह रिटार्मेंट ऑब बिल है जिसको गलते हैं बिल अंडर रिबेट है वहला टॉपिक हमारा यहां डिलीट हुआ है और एक छोटा इसका मतला हमारे एक chapter होता है accounts of यानि की financial statements of financial statements of soul proprietor मैं फिट से लिखना चाहूँगा financial statement of soul proprietor अभी तक तो आपको पता लग चुका होगा कि काफी जगे class छुरू हो चुथी कि कि लेकिन आपका result भी नहीं आई अभी तक तो मैं class 11 की बच्चों के लिए उनको all the best भी कहना चाहूँगा जो 15 जुलाई को CBAC ने कहा है कि आपके लिए result लेके हैंगे वो तो financial statement of sole proprietor के अंदर में 3 chapter बनते हैं बेटा एक theoretical chapter है एक फिर हमारे पास 3 practical chapter है एक chapter और थर्ड वाला इसके अंदर में जो है single entry system single entry system single entry system बिल्कुल एक छोटा सा टॉपिक कटा गया है बहुत लोग तो उसको करवाते भी नहीं थे मैं आपको बता हूँ बिल्कुल करवाते भी नहीं थे एक conversion method होता है जो लास्टेर ही हमारे यहां पर है क्या है बैटे तीन चोटे अकाउंट बनाने पड़ते हैं हमारे को यानि कि ट्रेडिंग अकाउंट बनाना पड़ता है एक पी अंडल अकाउंट होता है वह कड़ गया लेकिन जहां तक मेरी understanding कहती है यहां पर एक data account बनाना होता है क्रेटर अकाउंट बनाना होता है जो टीचर भी इस वीडियो को देख रहे होंगो शायद वो मैंसे बताऊंगा आपको थोड़ा सा mathematics के बारे में बताऊंगा कि मैस में स्लेबस में क्या क्या चेंज आए बिलकुल मैस के स्लेबस में काफी चेंज सी बेसी ने यहां पर किये हुए तो उनको हम इस वीडियो के अंदर समझने की कोशिश करेंगे class 11 का जो मैस का जो स्लेबस है प इतने चैप्टर हैं मैं 16 चैप्टर है तो 1 मैं नमबर लिखोंगा 1 2 3 4 कोशिश करूँगा यहां तक पूरे आ जाए 5 6 7 8 9 10 10 चैप्टर मैंने यहां कवर कर लिए बाकी चैप्टर हम यहां ले लेंगे 11 12 13 14 15 16 16 चैप्टर हमारे पास टोटल है आप कहेंगे सब बहुत ज्य जूर कटा है उसके उपर चर्चा करते हैं हम लोग यानि की पहला चैप्टर हमारा सैट थियूरी का होता है सैट थियूरी के अंदर में बहुत कुछ ज्यादा नहीं कटा आप लोगों ने काफी लोगों ने कर भी लिया होगा यहां पे डिफरेंस ओफ सेट का टॉपिक कर दिया है अब आते हैं दूसा चप्टर मारा होता है यहां पर यहां पर और रिफरेंस है ब्रोडेक्ट है और यहां पास उनका डिवीजन है डिवीजन का मतलब यहां अगर आपने कर लिया हो तो आपको मालूम होगा दो फॉक्चंगण करते थे एफ एक्स प्लस ये एक्स इसका हमाला कुछ ना कुछ हर चेप्टर से कटा है अपने देखा इतना ज्यादा नहीं कटा था चेले कोई बात नहीं अब हम लोग चेप्टर 3 पे आते हैं यह सभी को बहुत बढ़िया चेप्टर है और यह बेस है पूरी क्लास 11 और 12 के लिए बहुत बच्चे करते हैं यहां सी बेसी ने थोड़ा सा सोचा है 3.4 एक्सराइज है हमारे पास यह वो है ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सराइज है वो पूरी पूरी एक्सराइज उड़ा दिये जहां पर के बारे में हम डिस्कुशन करते हैं वो टॉपिक यहां से ड़ा दिया गया है और आपका पूरा का पूरा चेप्टर क्या कर दिया गया है ठीक है जी चलते हैं चप्टर 5 पे आते हैं चप्टर 5 में कॉम्प्लेक्स नमबर है काफी जगे स्कुलो में हो चुका है मेरी जानकारी में हैं कॉम्प्लेक्स नमबर का टॉपिक है जहां पर क्लास 11 उन्हों ने प्रोविजिनल बेसेज पे शुरू कर दी थी class 11 में यहाँ पे क्या कटा है एक तो polar form कट गई है आप लोगों ने exercise कियोगी second वाली 5.2 exercise के अंदर में 8 question दे रखे है polar form में वो कट गई है और एक square root की supplementary दे रखी थी आपको square root square root निकालते हैं हम लोग बड़ा favorite question है सभी लोगों का 24 plus 7 आउटा वाला यहाँ से एकसाइड डिलीट कर दी गई है यहाँ सप्लिमेंटरी वाली एकसाइड डिलीट कर दी है चप्टर 6 पर आते हैं हम लोग यह है बड़ा मारे पास linear in equation का यह चप्टर मैंने क्या बोला बड़ा आपको किसका बड़ा linear in equation का चप्टर है इस चप्टर है कुछ भी डिलीट नहीं किया गया निल महला कुछ भी नहीं कर डिलीट किया गया निल changes कोई changes नहीं है उसका reason यह class 12 के अंदर यह topic काम आता है जहाँ पर linear programming problem बोलते हैं इसलिए सब्सक्राइब कोई छेट खारी नहीं करी है उसके बाद आते हैं हम लोग chapter number 7 पर आते हैं yes यह हमारा permutation and combination का chapter है इसमें जे भी कुछ नहीं कटा यह लिखा हुआ वैसे भी teacher लोग हम लोग कराते कम है derivation है derivation कटा है बेटा derivation कटा है NCR और NPR NCR और NPR का derivation यहां पर कटा है NCR कहीं बच्चों को लगेगा सर NCR क्या है NPR क्या है यह combination और permutation के formula होते हैं आगे चलते हैं उसके बाद बड़ा अच्छा है yes binomial theorem binomial theorem जो है वो पूरी पूरी डिलीट कर दी गई है यह बहुत अच्छी आपके लिए बात है yes binomial चेप्टर का यह दो चप्टर कट गए देखिए अभी तक आपके लिए binomial theorem का पूरा पूरा क्या कर दिया गया है डिलीट कर दिया गया बाइने वल तोरम चेप्टर अब नहीं है और ऐसे cbs नहीं क्या कर रहा है class 12 में इस लेटेट टॉपिक था वो वहां से भी क्या कर दिया गया है कट कर दिया गया है इसका मतलब यह आपके लिए अच्छा है एक चप्टर कट गया है चप्टर 9 पे आते हैं yes यहाँ पे sequence and series बोलते हैं चप्टर को हम लोग इसको बोलते हैं हम लोग sequence and series sequence and series का टैपिक हैं यहाँ पे 9.4 exercise आती है हमारे पास वो आती है special sequence अगर किसी ने कर लिया हो मेरी जनकारी में कुछ लोगों ने कर लिया है special sequence आती है जहाँ पे हम लोग sigma n, sigma n square, sigma n cube sum of natural number, sum of squares of natural number, sum of cubes of natural number निकालते हैं वो वाला topic भी क्या कर दिया गया है यहाँ से कार दिया गया है यह मैं क्या बता रहा हूँ the part which is being deleted from syllabus जो part जो है syllabus से क्या कर दिया गया है delete कर दिया गया है अब मैं आँगा यहाँ पे chapter number 10 पे आँगा yes यह बहुत अच्छा chapter है बच्चे को थोड़ा difficult लगता है अब थोड़ा carefully करेंगे chapter को straight line straight line के अंदर क्या कर दिया गया है बेटा shifting of origin कर दिया गया है shifting of origin origin को shift करते हैं हम लोग अब मैंस पढ़ाने नहीं बैठेंगे आपको shifting of origin का topic है state line के अंदर में वह वाला topic क्या कर दिया गया है बेटा delete कर दिया गया है अब आते हैं chapter number 11 पे chapter number 11 जो है conic section का topic है conic section में technically लिखा है आप क्या समझेंगे इसके अंदर भी shifting of origin वाला है जो हमारे parabola है यह ellipse है हमारे पास यह hyperbola है यह हम लोग करते हैं इसमें भी shifting of origin का topic normally कट गया है और what अब आते हैं हम लोग 13 चेप्टर प्यार आते हैं 13 चेप्टर रहे है derivative का derivative का limits and derivative बोलते है limits and derivative limits and derivative यह derivative limit यहां पे भी new changes है उसका reason है बेटा उसका reason के है क्योंकि यह आपके class 12 में आएगा limit and derivative का chapter बहुत important है जो आपके class 12 में आने वाला topic है उसके बाद आएंगे हम लोग यह आपके लिए बहुत अच्छी नीज है यह चैप्टर बैसा बता हूं आपको जातर स्कूल वाले कराते हैं mathematical reasoning बच्चे कहते हैं there is a no reasoning of this chapter तो CBS ने इस बार मानी लिया yes deleted तीसरा कर दा मारा गिर गुर गया है तीसरा विकित हमारा गिर गया है यहां पर mathematical reasoning का भी किइध हमारे किर गया है उसके बाद आते है Тогда Box यह स्टैलेग्स वाले बच्चों को अतनी प्रफेट नहीं आती है क्ई स्टैट्स वह तो already economics के अंदर में किया कृटा है यहाँ बहुत जयादा कुछी कटा है यहाँ पर ज़ा पेपर का क्योंकि यह six marker के लिए perfect choice होती है और एक chapter बसता है yes probability और आपके जानकर एक लिए बताऊं probability चेप्टर वह chapter है जो class 12 में भी जाएगा और probability में क्या कटा है कुछ ज्यादा नहीं कटा इसके अंदर में इसके थोड़े जो basics है जो already आप class 10 के अंदर कर चुके हैं इसके addition theorem आती है जहां तक मेरी understanding बनती है addition और multiplication theorem आती है वहां से थोड़ा थोड़ा है यहां से कुछ-कुछ वो topic कटा गया जो set theory से related होते हैं तो finally हम लोग conclude करते हैं कि हमने class 11 के जो हमारा syllabus जो है class 11 का जो हमारा syllabus है वो वहां पे class 11 का जो syllabus है उससे math में काफी topics को क्या कर गया काटा गया सबसे important है yes मैं दिवारा repeat कर देता हूँ chapter number 4 delete हो गया chapter number 8 delete हो गया chapter number 14 delete हो गया अपने आप में बहुत अच्छी बात है topics भी count कर ले एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ नो दस 12 में 20 और यहां 10 topic plus 10 topics आपके डिलीट कर देगे हैं प्लस थ्री chapters देगे I think so आप इसको पर काम करेंगे आपके लिए बहुत अच्छा सी बैसी ने decision लिया है तो आप इसको पर काम करेंगे पूरे साल आपके बाद 8 मेने हैं करीब करीब and all the best from my side